हेलो दोस्तो आज की इस वीडियो में जो आप लोगों का सबजेक्ट है MA हिस्ट्री से अगर आप अपना MA कर रहे हैं तो आप लोगों का यहाँ पे 2023 का जो कोशन पेपर है जो एकजाम से मैं आपके कोशन पूछे गए थे वो कोशन पेपर मैं आप लोगों के लिए लेके आ रखाऊं ताकि आप लोग जो है आपका जो अभी एक्जाम होने वाला है उसमें इजी लिए अच्छे मांक्स लेके आए उसके बाद देख सकते हैं यहापे जो बुक का नाम है आपका वो है भारती राष्टी अंदोलन भाग सेकिन्ट और जो बुक का कोड है आपका वो है मह चाई 103 तो चलिए यहाँ पे देखते हैं कि आपका जो कोशन पेपर है इसमें किस टैप के कोशन पूछे गए थे तो यहाँ पे सबसे पहला जो खंड को है इसमें देखिए आप लोगों के पास 5 कोशन आएंगे तो 5 में से सिर्फ आप लोगों को 2 कोशन का ही आंसर करना है और जो 2 कोशन है दोस्तों जो आप आप आंसर करेंगे तो यहाँ पे एक कोशन होगा 19 नंबर का तो जो सेक्षन जो है हमारा जो सेक्षन ए है इसमें से आपके जो है 38 जो है मार्क्स के कोशन से 2 तो आप लोगों को क्या करना है दोस्तों यह जो आपको 4 5 कोशन जो सेक्षन A में है इनके जो answer है वो आपको एक बार देख लेने हैं क्योंकि यहां से जो है आपका एक या दो question आपके exam में जरूर repeat होंगे अगर एक या दो question में repeat होते हैं तो easily आप लोग जो हैं जो आपका exam होने वाला है उसमें अच्छे marks लेकि आ सकते हैं 45 या 40 प्लस आप cross कर सकते हैं ठीक है उसके बाद देखिए हमारा जो session जो है section B है खंड खो इसमें देखिए आप लोगों को 8 question दिखाई देने को मिलेंगे तो यहां पर जो 8 questions है इसमें से आपको सिर्फ 4 question का ही answer करना है और जो 8 question होगा वो यहां पर 8 number का होगा और अगर कोई changes होता है इसमें तो आप question paper जो है exam देंगे जब आपका question paper आपको मिलेगा तो इस time आपको जो है marks भी वहां पर show हो जाएंगे कि कौन सा जो question है वो कितने number का है ठीक है और दोस्तों आप लोगों के लिए जो है मैंने एक whatsapp group बनाया हुआ है अगर आप लोगों ने जो हमारा whatsapp group है वो join नहीं किया हुआ है तो नीचे discussion box में whatsapp group का जो link है वो दिया गया है तो click करके आप सभी लोग join कर सकते हैं और साती ही में दोस्तों अगर आपको जो है ये वीडियो helpful लगी हो तो वीडियो को like भी कर लीचिएगा चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो subscribe भी कर लीचिएगा और whatsapp group को जरूर join कर लीचिएगा सभी लोग क्योंकि अगर कोई भी notification आएगा तो मैं आप लोगों के साथ whatsapp group पे ही share कर पाऊंगा तो whatsapp group join कर लीचिएगा नीचे discussion box में link दिया हुआ है और यहाँ पर दोस्तों ये जो section B है आपका यहाँ से देखिए आपके एक या दो question repeat होंगे अगर दो question भी repeat होते हैं तो easily आप 30 या 40 plus marks लेके आ सकते हैं के subject में ठीक है तो चलिए दोस्तों ये जो question है 13 इनको solve कीजीएगा इनका answer देखिएगा एक बार की क्या answer होगा और अगर कोई भी question repeat होता है तो easily जो है वहाँ पर answer करके आईएगा ठीक है तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपको हमारे next video में तब तक के लिए bye bye and have a good day